आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट, प्रश्न है निम्न अभिक्रिया में, और देखिए यहाँ पर YMnO4 नेगेटिव धन XH पॉजिटिव धन C2O4 नेगेटिव 2 दिया गया है, YMN पॉजिटिव 2 धन दो CO2 धन X by two H two O, और फिर पूछा गया है इसमें X तथा Y हैं। ठीक है, तो अगर हम लोग अभिक्रिया को देखें तो सबसे पहले यहाँ पर Mn पर जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कितना है, धनात्मक सात, और इधर Mn पर दो आवेश यानी कि ऑक्सीकरण संख्या क्या है, धनात्मक दो। ठीक है, यानी कि अपचयन होने वाली जो अभिक्रिया है, अपचयन वो किसका हो रहा है, तो Mn जो है वो ऋणावेश जो है आपका एक से किसमें परिवर्तित हुआ है, तो Mn धनात्मक दो में। ठीक है, यहां पर धनात्मक सात से धनात्मक दो हुआ है, यानी कि ये कितना इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया होगा, पांच इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया होगा। ठीक है, पांच इलेक्ट्रॉन। अब वहीं अगर हम लोग दूसरा देखें C2O4 ऑक्सलेट आयन, तो C2O4 में अगर हम लोग देखें तो इस प्रकार से होता है। ठीक है, ये एक ऋणावेश हुआ और इधर आपका द्विकबंध और एक ये ऋणावेश हुआ। ठीक है, अब यहां इस कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या या इस कार्बन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, तो धनात्मक तीन और इसकी भी धनात्मक तीन। ठीक है, और वहीं अगर हम लोग CO2 में देखें, ये अगर CO2 में परिवर्तित हो रहा है तो दो ऑक्सीजन यानी कि यहां पर धनात्मक चार और दो अणु बन रहे हैं तो धनात्मक चार और गुणे हम लोग कर देंगे दो। तो कुल मिलाकर अगर कार्बन का देखा जाए, दो कार्बन को मिलाकर, तो ये क्या हो गया, धनात्मक छह से धनात्मक आठ हुआ है। ठीक है, यानी कि यहां पर ऑक्सीकरण अवस्था में बढ़ोतरी हुई, दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं। ठीक है, अब ये संभव नहीं है कि ये दो इलेक्ट्रॉन दे और ये पांच इलेक्ट्रॉन ले, जो जितना देगा उतना ही वो ले सकता है। ठीक है, यानी कि दोनों के आवेश को हम लोगों को बराबर करना पड़ेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, त्रियक गुणा कर देंगे, दो से गुणा कर दें हम लोग मैंगनीज वाले में और पांच से गुणा कर दें हम लोग ऑक्सलेट वाले में। तो अभिक्रिया के पश्चात हम लोगों को क्या मिलेगा, ठीक है, तो हम लोग यहां पर लिखें, हम लोग लिख देंगे दो एम एन ओ फोर ऋण, और यहां पर अभी H को ऐसे ही रहने दिया जाए, और ये क्या हो जाएगा, पांच सी टू ओ फोर ऋणावेश दो और ये क्या हो जाएगा, तो ये दो एम एन धनात्मक दो, और यहाँ पर दो पहले से है, इसमें हम लोग पांच से गुणा कर रहे हैं, तो अब ये क्या हो जाएगा, दस सी ओ टू, ठीक है, और इस जल के अणु को भी हम लोग ऐसे ही रहने दें। अब अगर हम लोग आवेशों को देखें तो आवेश हम लोगों का पूर्ण हो चुका है, क्योंकि यहां पर देखिए ये धनात्मक सात से कितना हो गया, गुणे दो कर दें हम लोग तो धनात्मक चौदह से ये परिवर्तित हो गया धनात्मक दो गुणे दो यानी कि धनात्मक चार में, ठीक है, तो चौदह से चार यानी कि दस इलेक्ट्रॉन का अंतर है, और यहां पर धनात्मक तीन गुणे दो गुणे पांच हो गया है ना, पांच दूना दस और ये तीस हो गया, ठीक है, धनात्मक तीस। और यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये धनात्मक क्या है, चार है और गुणे दस हो गया यानी कि चालीस। तो ये तीस से चालीस में परिवर्तित हुआ और ये दस से चौदह से चार में परिवर्तित हुआ, यानी कि दस इलेक्ट्रॉन ये ग्रहण किया है और दस इलेक्ट्रॉन ये दिया है। अब दोनों तरफ से बराबर हो गया। अब अंतिम में हम लोग क्या करते हैं, अंतिम में हम लोग बराबर करेंगे किसका, ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या, ठीक है। तो देखिए अंतिम में अगर बराबर किया जाए तो यहां पर कितना ऑक्सीजन हो गया, तो यहां पर कुल आठ ऑक्सीजन हुआ, और इधर कितना हुआ, तो इधर ये बीस ऑक्सीजन हुआ, ठीक है, बीस ऑक्सीजन, पांच चौको बीस। अब इधर अगर हम लोग देखें तो दस दूना बीस हुआ, तो हमारे पास कितना अधिक हो रहा है, इधर एम एन के पास कोई है नहीं, तो हमारे पास अगर हम लोग देखते हैं तो आठ ऑक्सीजन जो है वो अधिकता में है, तो हम लोग यहां पर बराबर करने के लिए आठ एच टू ओ लिखते हैं। अब अगर हम लोग आठ एच टू ओ इधर लिखेंगे तो हाइड्रोजन इधर कितना हो जाएगा, सोलह, यानी कि पूर्ण होने वाली अभिक्रिया जो हम लोगों को मिल रही है तो दो एम एन ओ फोर ऋणावेश धन सोलह एच धनावेश धन पांच सी टू ओ फोर ऋणावेश दो, और ये क्या दे रहा है, तो दो एम एन धनावेश दो धन दस सी ओ टू धन क्या हो गया है, तो सोलह बटा दो यानी कि आठ एच टू ओ। अब इसमें से हम लोगों को किसका किसका मान पूछा गया था, तो y था एम एन का और x था h का, ठीक है। तो x और y, तो x का मान कितना है, देखिए x हो गया सोलह और y हो गया है हम लोगों का दो, तो सोलह और दो अगर हम लोग विकल्पों में देखें तो दूसरा विकल्प हम लोगों को मिल रहा है, यानी कि उत्तर हम लोगों का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा दूसरा विकल्प, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।